वेलकम टू माई चैनल तो आज बना रही हूं मैं राइस केक्स कोरियन स्टाइल के बहुत ही अच्छे बनते हैं यह बिल्कुल लो फैट है और इसमें ओयल बहुत कम यूज होता है तो आज यह फी स्चार्ट करते हैं सबसे पहले हम लेंगे एक पैन उसमें डालेंगे हम तीन लिष्पून चावल का अट्टा इसको डालके हम तुरंती मिला लेंगे और इसका एक गोल त्यार हो जाएगा अच्छे से इसको मिक्स करेंगे यह दिखिए अच्छे से करने के बाद ग्यास कर देंगे बंद और इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे जब तक यह ठंडा होता है तब तक ओन एक पेस्ट में आगे तियार करेंगे हम लेंगे एक पान इसमें डालेंगे हम कटे हुए 2 टमाटर और पांच छे पीसिस सुखी लाल मिर्च की इसको पांच तक पकाएंगे इसके बॉयल आने के बाद इसका हम एक पेस्ट त्यार कर लेंगे अब हम लेंगे चावल का बैटर उसको हमने एक बड़तर में डालके उसका एक डो त्यार कर लेना है इसको मसल मसल के त्यार करेंगे हम अच्छी तरह से यह देखिए मैंने एक डो लगा लिए इसका थोड़ा सा स्टिक्की होता है तो आप उयल का यूज कर सकते हो हाथों पे यह देखिए इस तरह से एक लेंगे हम लोई और उसको हम एक चॉपिंग बोर्ड पे या किसी भी चकले पे इसको लंबा लंबा हम बेल लेंगे इसको हमने सेलेंडर की शेप में छोटा-छोटा काटना है यह देखिए इस तरह से बहुत ही असानी से यह कर जाते हैं और आप इसको अपनी शेप में बना सकते हो आप इसको गोल-गोल इसकी बोल्स भी बना सकते हो और इसकी स्लेंडर शेप में इसकी शेप बना सकते हो इस तरह से हम सारी अपनी राइस केक्स को त्यार कर लेंगे यह देखिए मैंने एक सार सारे बना लिए हैं अब लेंगे हमें एक बरतन उसमें हमने पानी को दो लिटर पानी को अच्छी तरह से बॉयल कर लेना है कि यह दिखान रख्यें कि जब भी आप इन राइस केक्स को पानी में डॉल तो वह उच्छी शाय काशिए कुए पानी कि जैसे जैसे यह पकने शुरू होंगे तो जो मारा है केस्म उपर आने शुरू दाएंगे यह देखिए हमारी राइस केक्स उपर आ रहे हैं इसको हमने 10-15 मिन तक फुल फ्लेम पे ऐसे ही बॉयल करना है ऐसे बॉयल करने से इसका एक्स्ट्रा स्चार्ज है जो वो पानी में जला जाता है और इसको हम पानी कर लेंगे स्ट्रेन इसको हमने तुरंती ठंडे पानी में डालना है अब लेंगे हम एक कडाही उसमे डाल लेंगे हम एक टेबली स्पून ओयल सबसे बाले डालेंगे इसमें हम गार्लिक और सेसमे सीट्स जिने वाइट दिल भी बोलते हैं इनको डालके हम एक बार अच्छी रासे सोटे कर लेंगे अब डालेंगे इसमें हम पेस्ट जो हमने टमाटर और लाल मिर्च का बनाया था उसको डालने के बाद हम डालेंगे इसमें स्प्रिंग ओनियन उसको डालके भी एक बार चला लेंगे इसमें हम जो स्प्रिंग ओनियन है जो ओनियन है वह बाद में डालेंगे अब डालेंगे इसमें एक चमच नमक और एक ही चमच डालेंगे इसमें चीननी का एक टी स्पून सोया सॉस एक टी स्पून चिली सॉस एक टेबली स्पून मैटो कैचप और इसको हम अच्छी ज़़ा से हिला लेंगे इसमें बॉयल आने के बाद जो हमारे राइस केक्स है उनको डाल देंगे इसमें बॉयल आने के बाद इसमें डाल लेंगे हम कोरियन सोस अगर आपके पास वो अवेलेबल नहीं है तो इसमें आप सेजबन सोस भी डाल सकते हो इसके एक boil आने के बाद हम कर देंगे अप गयास को बन तो हमारी जो rice cake सथो बन के हो गयात्यार क्यासी लगी आप लोगों को पर यी recipe comment books में जूरू ताए आप लोग कहां से देख रहे हैं कि य药ी comment books में जूरू mention करें Thank You for watching